इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कमांड प्रम्ट को ट्रांस्पेरेंट कैसे करते हैं सबसे पहले कमांड प्रम्ट ओपन करते हैं विंडो आर दबाते हैं और यहां टाइप करते हैं cmd ओके कमांड प्रम्ट ओपन हो चुका है वйट वाले हिस्थे पर माॉस रख कर रैड क्लिक करते हैं उसके बाद Properties पर क्लिक करते हैं और आग Colors पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं यहां लिखा है Opacity यह 100 क्या हुआ है किसे जितना कम करते हैं Command Prompt उतना ही Transparent होता जाता है आप चाहें तो इस Black Screen को Change कर सकते हैं Screen Background इन में से किसी भी Color को Select कर सकते हैं उसके बाद OK पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं Black Color Change होकर Pink हो गया है अगर आप टेक्स्ट का Color Change करना चाहते हैं तो एक स्क्रीन टेक्स्ट पर क्लिक कर इन में से किसी भी Color को Choose कर सकते हैं उसके बाद OK पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं टेक्स्ट का Color Change हो चुका है फिर से हम इसे Default यह सा बना देते हैं Screen Background ब्लैक Screen Text वाइट OK इसे Close करते हैं E X I T इसके बाद Enter दवाते हैं इस वीडियो के अंत में मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके थोचिछ अजए यूटिए रवाचिछ उपर चाहता है वीडियो जए बेल्सक्राइब